अटकी शीद, ये कैसे हो गया? मॉली मेरे हाथ में मैं, ऐसे कैसे? बचपन में हिंदी में कहावत सुनी थी, कि साप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे वेल डान सुनाली, वेल डान। वेल पातनी सुनाली जी, अब साली भी तो आदी गवर वाली होती है? हशी मजा के एक तरफ और इधी रवायच एक तरफ जब बोलो ना तो सो समझ के बूला करो गलती मेरी है, मैं मेरा हाथ निकालती हूँ लेकिन इसके लिए मुझे मॉली खोलनी पड़ेगी, मैं अभी खोलती हूँ रुकिये, मॉली का कटबंदन तोड़ना असुप माना जाता है, ये गाठ एक बार बन जाया ना तोड़ी नहीं चाती किसका क्या उपाय है पड़नी जी? होने वाले वर्वदू को सारे रीती विवाज पूरे करने दीजिये और बेटी आप भी इनके साथ ही रहेंगी सोनाली तो पल्डवी के परिवार का हिस्सा ही है ना? उसकी छोटी बहन आप सब केले के वरिक्स के पास चलिये आप अपने इस देवता का ध्यान कीजिए सारुमंगल मांगलिये, सिवे सरवाब साधिके, सरणने तरम्मके जोरी, नारणी, नमस्तु के ये तो सिर्फ शुरुवात है, बहुत जल्द निकवही करेगा जो मैं चाहूँगी और उसके बगल में मैं खड़ी रहूँगी अगर कोने में कोई होगा तो वो होगी पल्लवी आप अपने हाथ से स्वास्पिक बनाईए और बेटा आप अपना हाथ इनके हाथ पे रखिए बेटी आप भी साथ में रहेंगे जी पंडित जी साथ तुमें क्या हमेशा से दी योर जी जुके अम भूर्ग वास्वा तत्से वितुर वरेणियम भर्वो दिवश्य धी मही धीयो योने पर्चो द्याथ शोनाली वो मॉली खोलनी है यह खोलनी रहा यह खोलनी रहा पुजा संपन हुई पुजा संपन हुई अब मंगनी की रसम होगी आप एक दूसरे का उठी पनाएंगी सबसे पहले कन्यांग उठी पनाएंगी पर वो रिंग्स तो नानी रिंग्स तो मिली नी रही मना तो टेंशन मत ले सोनी की नहीं पर तुलसी की तो है न अंगुटी और अगा अंगुटी है मिल थे तो सोनी के सुहाग तो जानती है न ऐसे कैसे रितिरवाज और ये जैसिंख खानदान की परंपरा कितना मायना रखती है इसके लिए शिकर ने कर बताओ ना मुझे अलिभी बिटा है कुछ तकलीफ है माँ आपसे अकेले में कुछ बात करनी है ज्यादा वक्त नहीं लगेगा पर बात अभी करना ज़रुरी है बहुत अच्छा मावी हमारी इशो की शादी इस परिवार में ने बना इसके शादी में बना बस ऐसे रुखा आपके आपके शुष। ठीरे बोलो बना फिर से निखिल की ममी जी तुने और कुछ सुनाएगी पलवी बेटा ऐसे क्या बात है जो रोके के बात नहीं हो सकती माप लीज मैं विंती करती हूं आपसे सिर्फ दो मिनिट लगेंगे प्लीज अच्छा बेटा तुम शान्त हो जाओ कहीं पलवी ने मा को तीनों का सच बता दिया तो ओ गॉड सुना ले पलवी और मेरी असलियत मेरे मा तक नहीं पॉंशनती मुझे लगता है पलवी निक्स से शादी करने से इंकार कर रही है चलो अच्छा ही है फाइनली खुदने हार मानी ली तीर बिलकुल निशाने पेड़ लगा है ना और क्या अगे देखियो और क्या क्या होता है तुम्हारी अमानत काफी देर से संभाल कर रखी दी तुम्हारे लिए ध्यान रखना पलवी और निखिल की रोकी की रिंग्स हम् मेरे और मेरे निक के बीच किसी को ने आने दूए मैं चाहिए फिर वो ये पलवी हो या ये अंगूठिया हो अचानक क्या हो गिया बेटा बेटा बताओ न इसी कौनसी बात ही जो तुम्हें परिशान कर रही है मा ये सब जो हो रहा है ना मुझसे नहीं होगा पलवी जानती है कि ये सब दिखाव है फिर भी ऐसा क्यों कह रही है बेटा ऐसी क्या बात हो गए ये बताओ न कुछ समझ ही नहीं आरा अभी तक रिंग्स नहीं मिली तादी को पता चला कि अभी तक रिंग्स नहीं मिली था मुझे डांटिंग ही तो नहीं और उन्हें बुरा बहुत लगे का बलवी बेटा हम फिर से पूछ रहें तुमसे क्या ये तुमारा आखरी फैसला है तो ठीक हमारी बहु की खाहिश हमारे सरांख पर हम तुमारे साथ हैं थांकियो मा तो फिर हम जाके सबके सामने अनाउंस कर देते हैं कि हमारे बहु का फैसला क्या है सबको बताना जरूरी है हाँ भिटा सबको बताना जरूरी है क्योंकि हमने फैसला किया था कि आज तुमारी उकोको के रोगे के बाद हम तुमारी शादी की देट अनाउंस करेंगे ये भी सबको पता होना चाहिए है ना तेजी चलो जाके अनाउंस कर देते कब तक इग्नोर करोगी मुझे? शान ये क्या है? अना प्लीज बात मत पक्ड़ो शान मेरा हाँ छोडो ये क्या है? शान ये तो मोमदाट के एंगेजमेंट रिंग्स है पर ये यहां कहां से आई? हमने तो पूरा घर ढूंडा ना? ये रिंग्स यहां कैसे? मुझे समझ नी आरा हर थैंक गॉड हमें ये रिंग्स मिल गई ये तो दादी मेरा क्या हाल करती है? ये ती पुड़ी गुलती मुसर कैसे हो कुई? इसा भी तो सकता है कि ये रिंग्स किसी गेस्ट के हो जो यहां पर पहले बैठे हो नहीं शान, ये मॉमडाट की इंगेजमेंट रिंग है पर तुमने यहां पहले किसी को बैठे देखा क्या? हाँ, हाँ, एक्चली तुमारी सुनाली मैस यहां बैठी थी उन्हें देखा था Are you sure? हाँ, I'm sure पर सुनाली मासी के पास यह रिंग्स कहा से आई? यह तो अभी अभी खा रही है अभी थे सालों बाद मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा अगर मन्ना को पता चल गया कि उसके माबाप के रोके के रिंग मैंने चुराई थी तो काम शुरू उन्हें से परले खतम पर सुनाली मासी का रिंग्स से क्या लेना देना? और यह रिंग्स उन्हें मिली कहा से? और अगर मिली भी तो हमें क्यों नहीं दी? उन्हें पता है ना हम रिंग्स ढून रहे थे I don't know एक तो वो all of a sudden कहीं से आ गई and सच पताऊ तो मुझे ना वो थोड़ी over the top ही लगती है हर बात पे इतना extra emotion इसके चेहरे से लग रहा है यह जुप नहीं बैठने वाली अगर रिंग का सच सब को पथा चिल रहा है तो मुझे कुछ करना होगा मन्ना इतना सोचने से अच्छा है कि तुम सोनाली मास्य से पूछ लो जाकर नहीं इशान कितना ओक्वर्ड लगेगा उने लगेगा मैं पे इल्जाम लगा रही हूँ हिक तो वो वैसे ही इतनी मोशनल है अगर मेरे कुछ बोलने से वो और तेज से रो गए तो तो मैं तो गई अगर अगर नाश तेरा इसोनाली कर क्या रही है? इस तरी महेंगी साड़ी मेरी खराब करके रखी तुने एसे सिखाई है यहाँ पे में मालो की खातेर दारी करना? इशू! नहाँ चले गया है तू पर का! वह थीख है ना? क्यों? तुम्हें मैं ठीक दिख रहे हूं? मेरी फूरी साड़ी खराब किर दिया है, तुम्हारे ऐस घर मेरी खरवाले गड़ी ना तो कूई तो कोई गरबाली और ना ही तुम्हारे महमान टर्वी ठीक हो सत्ते है जिख ने रा, मिरी इतनी बहाँ की साड़ी खराब कर दिया यह ले ड Alleg created last पाड़ी थी, तीदी मेरे इतनी फेवरेट लीटी तीर को पता है मेरे किसी फेवरेट है बॉआ, मैं मैं ड्राइवर को फोन करता हूँ, व आपको भी घर छोड़ देगा बात सुन, ड्राइवर क्यो, ड्राइवर का क्या मतलब, मुझे नहीं पता इशु, तू ही जाएगा में को छोड़ने में ड्राइवर के साथ में जाऊंगी बॉआ, मैं आजाता, पर मा के लिए पढ़ जाएगी, और अगर से पाटी छोड़ के जाऊंगा, तो लोग बुरा मान जाएगे ओ मैं कॉड, मैंने फिर से रिंग्स कुमा दी आज लोगों का ज्यादाते को ख्यालो और बुआ का पिल्कुल ख्याल नहीं है, और ये जो मम्मी का भाना तू लगा रहा है ना, मुझे सब समझ आ रहा है, मैंने ड्राइवर के साथ नहीं जाना, बस मुझे अभी के अभी यह से लेके चल, अरे क्या हुआ किसी चीज के गिरने के आवाज सुनाई दी और वो भी धमाके की कुछनी नानी वो पेटर ने ट्रे गिरा दी, छोड़ा सा अक्सेरेंट हो गया ओ माई गॉड जीप, जीदेखो मुझे क्या मिला, रिंग्स, कहीं ये डी और जीचु की इंगेजमेंट रिंग्स तो नहीं वह है क्या? तो? हाँ, ये तो वह है रिंग्स है सुना अली मासी, आप तो सच में हमारे लिए लगी है है जी, अमुठियों का मिलना शुप शगुन हुआ ना? वो सब तो ठीक है, लेकिन के रहन उस सब के सामने शादी का एलान करने वादी थी ना, क्यों ना? उससे पहले न हमें पंडीजी से बात कर रही है, आजाओ माँ, माँ क्या बात है, आप इतने परेशान क्यों हो, पलवी ने क्या का अपस है? देख, तुम्हारे फ्रेमली अपस में क्या अबत कर रही है? मुझे कभी इंवॉल्फ किया है, जो आज करेंगे? अरे कुकु थोड़ा सबर रख, मुझे पंडीजी से बात करनी है, सबर कर, मा पलवी, क्या कहा तुम्हे मा से, मा इतनी टेनिस क्यो है, सच बता दिये ना तुम्हे, रहा नहीं गया ना तुम्से रलाक्स या नेक, तु फूछ रहा है क्ए बता रहा है? छैंकी, एक मेंट, मैं तुमसे बात कर रहा हूं पलवी, तुमने मार से क्या कहा, मुझे बता हूँ, वो, क्या, मा के सामने तो तुप नहीं रही, बेरे सामने क्यों चुपाँ, सुनिये, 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 आप सब हमारे बेटा और बहु के रोके में आये, इसके लिए हम आप सब का तह दिल से शुक्री आदा करते हैं, आप सब हमारे परिवार के बहुत तरीब हैं, इसके लिए मैं आप लोगों को एक खास बात बताना चाहती हैं, हमारी बहु, पंडित जी और हमने ये फैसला लिया है कि ये शादी जल्दबाजी में नहीं होगी, जैसिंग प महरत में हमारा बेटा और बहु, साथ फेरे भी ले ले लेंगे, अलिया, अब शादी के अनॉंसमेंट तो हो चुकी है, लेकिन अगर मंगनी अब जल्दी से नहीं हुई, तो मैं अपने कमरे में चली, सोने के लिए, चलो चलो, इतनी खातिरदारी की ये लड़के वालों की रसम तो बनती है के नहीं? सब के सब आजाईए, मंगनी करते हैं, चलो गगन, हाँ, बढ़ी ऐसी फोटो खीश रहा है, हाँ, हाँ तुको, दूसरी बार शादी कर रहा है पल्लवी से, बांच-बांच बच्चे हो गए तेरे, अब फिर भी तू इतनी दूर खड़ा है, पांच जा के खड़ा रहे ना ये गेम तो पल्लवी जीत गई सोचने दूसे ऐसा, कि वो ये गेम जीत रही है होने तो खुश, क्योंकि आखरी बाजी तो मैं ही जीतूँगी पल्लवी ने तो सिर्फ अंगूठी पहने लेकिन साथ फेरे साथ फेरे तो मैं ही लूँगी निक के साथ अब तक में रिष्टों की आर्मीजेगेम खेल रही थी पर अब शुरू होगा सुपर सुनाली का सुपर स्ट्रॉंग गेम जिसे मात देना इस पल्लवी की बस की बात ही नहीं है भी लूँ़ ऑन्ग्ड में बसे लूँएंग अढर्फ चेरी पुलिंग जाथ खेय्किन क्या कि स्तौनी जेजियर के लूटाे भी नहीं हात अध्यूभ के लूपर बायर क्या湃 क्यृ नहीं क्या भी भी का आष्या झाल झाल